दोस्तो आप इस मामूली सी उपाय से गैस, कॉब्ज, एसिडिटी से बिलकुल छुटकारा पास सकते हैं दोस्तो हर एक ब्यक्ति के पेट में गैस का बनना आमसी बात हो गई है क्योंकि पेट में गैस की बनने की वज़ा से हमारे सरीर में अनेक रोग उत्पन हो जाते हैं जैसे चकर आना, पेट का फूल जाना, पेट में दर्द का होना, पेट में एठन जैसी समस्या का होना इतियाद रोग होने लगती है जिसकी वज़ा से हम सभी बहुत ही परशान रहते हैं और अनेक उपाय करते हैं तो भी हम सभी को राहत नहीं मिलती है लेकिन दोस्तों आप बिल्कुल घबराईये नहीं आज का यहनुष का गैस कब्ज SDT को एकदम छू मंतर की तरह गायब कर देगा क्योंकि यहनुष का पियोर घरेलू अपने आप पर अजमाया हुआ है और 100% गारंटी भी है कि पेट में गैस का बनना बिल्कुल बंद हो जाएगा तो इस नुषके को बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो चीज लेनी है ओ है एक कप नार्मल पानी अब इस एक कप नार्मल पानी में जो चीज आपको एड करनी है ओ है चीनी दोस्तो चीनी तो आपके घरों में हमेशा चाई बनाने में सुबह साम्यूज होता ही है तो आपको चीनी आपके घरों में ही मिल जाएगा तो आपको चीनी मात्र इतनी सी मात्रा में इस भरी कप में एड़ कर लेनी है अब आपको जो चीज इसमें एड़ करनी है ओ है काला नमक दोस्तो काला नमक के बारे में तो सभी लोग जानते हैं कि हमारे पाचन क्रिया को सुचारू रूप से यानि खाना को पचाने में काफी मदद करता है तो आपको काला नमक इतनी सी मात्रा में इसमें आइड कर लेनी है अब आपको जो चीज इसमें आइड करनी है ओ है नीबू दोस्तों नीबू में बिटामिन सी और पोटैसियम घुलन सील होता है जो हमारे पेट में गैस बनने से रोकने में काफी मदद करता है तो आपको हाफ कट नीबू इसमें निचोड लेनी है अब आपको क्या करना है इसे ऐसे चमश की सहायता से पूरी तरह से मिक्स करते रहना है जब तक चीनी नमप पूरी तरह से इस घुलन सिल पानी में मिल न जाए जब पूरी तरह से मिल जाए तब आपको क्या करना है इस कब भरी पानी को धीरे धीरे करके पूरा पी लेना है दोस्तो इस उपाय से एकदम पूरी तरह से आपके पेट का गयश तुरंत खत्म हो जाएगा और आपको एक अजीब साफिल होगा और आपको पेट के गयश कब्ज, SDT, बदहजमी से बिल्कुल राहत मिलेगी तो दोस्तो यह जनकारी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में सेर कीजिए ताकि उन्हें भी इस जनकारी का भरपूर लाह मिल सके